हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। देखिए, आपने कभी-कभी ऐसा देखा होगा कि जो टीवी में वहाँ पर विन प्रेडिक्शन चल रही होती है, ऐसे हर एक मैच के पहले वहाँ पर टीवी वाले किसी भी मैच का विन प्रेडिक्शन बताते हैं कि इस टीम के जीतने के चांसेस इतने परसेंट है। और आप अगर उसी वक्त आप मैच ऑड्स में देखोगे, बुक मेकर में देखोगे कि किस हिसाब से ऑड्स सेट करें हैं, तो आपको थोड़ा वहाँ पर डिफरेंस देखने को मिलेगा। जैसे मान लीजिए अगर टीवी वाला कह रहा है कि इस टीम के जीतने के चांसेस यहाँ पर फिफ्टी परसेंट है, और अगर बुक मेकर में आप देखो तो वहाँ पर वो कह रहा होता है कि इस टीम के जीतने के चांसेस सिर्फ बीस तीस परसेंट ही है। तो ये जो डिफरेंस देखने को मिलता है ना, वही आपका मार्केट सपोर्ट से आता है। मतलब मार्केट जिस जिस टीम को ज़्यादा सपोर्ट कर रही होती है ना, तो उस टीम के फेवर में ऑड्स शिफ्ट हो जाते हैं। तो यहीं पर आपका मार्केट सपोर्ट का कॉन्सेप्ट आता है और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अब ये कैसे काम करता है, आप इसका कैसे फ़ायदा उठा सकते हैं, तो इस वीडियो में पूरा कवर करूँगा, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। देखिए, मार्केट सपोर्ट को समझने से पहले आप ये समझें कि एक्सचेंज काम कैसे करती है। देखिए, एक्सचेंज सिंपल आप जैसे स्टॉक मार्केट आपने देखा है वैसे ही काम करती है। हम क्या करते हैं, स्टॉक मार्केट में किसी स्टॉक को बाई करते हैं या सेल करते हैं, तो सेम हम यहाँ पर किसी क्या करते हैं, मैच ऑड्स पे बाई सेल करते हैं। हम क्या करते हैं, जो हमें टीम पसंद होती है उसको बाई करते हैं हाई रेट पे, और जब वो टीम लो रेट में आती है तो हम उसको सेल कर देते हैं। या मैं अपोजिट कहूँ कि अगर जो टीम हमें पसंद होती है, हम क्या करते हैं, अपोजिट वाले टीम को ले कर देते हैं, उसको खा लेते हैं और अपनी टीम पे हम प्लस हो जाते हैं। और जब हमारी टीम फेवरेट आ जाती है तो हम अपना क्या कर लेते हैं, Loss cut book set करके अपना प्रॉफिट बना लेते हैं। तो इस हिसाब से हम क्या करते हैं, यहाँ पर मैच ऑड्स में बाई और सेल करते हैं। पर देखिए, मैं और आप ही तो नहीं खेल रहे हैं ना मैच ऑड्स में, बहुत ज़्यादा लोग खेल रहे होते हैं। तो होता क्या है कि काफ़ी कुछ ऐसा प्रोपोर्शन हो जाता है कि कुछ कुछ किसी टीम को ज़्यादा सपोर्ट मिलता है, ज़्यादा लोग, कुछ पंटर ऐसे होते हैं कि जो इस एक टीम को सपोर्ट कर रहे होते हैं, कुछ पंटर यहाँ पर दूसरी टीम को सपोर्ट कर रहे होते हैं। तो कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि ज़्यादा पंटर एक टीम को सपोर्ट करने लग जाते हैं और बहुत कम पंटर किसी एक टीम को सपोर्ट करते हैं। जैसे मैं आपको एग्जांपल बताऊं तो मान लीजिए चेन्नई और मुंबई का मैच चल रहा होता है, मतलब चेन्नई और मुंबई के मैच में पाँच घंटा पहले यहाँ पर ऑड्स होते हैं किसी भी मैच के एट द रेट टू, तो दोनों टीम के मतलब इक्वल ऑड्स हैं वहाँ पर। और ये देखने को मिला कि जैसे जैसे मैच पास आया स्टार्ट होने के, जैसे टॉस हो गया, उसके बाद ज़्यादा लोग वहाँ पर जो ज़्यादा और पंटर हैं वो मुंबई को बैक करने लग गए कि मुंबई के जीतने के चांसेस उनको लग रहा है कि यहाँ पर ज़्यादा है। तो ऐसा देखने को मिला कि जो सत्तर अस्सी परसेंट है मार्केट में पंटर, वो वहाँ पर मुंबई को बैक कर रहे हैं। तो उससे होगा क्योंकि अब ये बुकी को भी पता चल चुका है, क्योंकि सारा डेटा तो बुकी के पास जाता है ना, तो उसको भी तो अपना लॉस बचाना है ना। तो अगर ऐसा हुआ कि एट द रेट टू यहाँ पर उसने सेट करे हैं और सत्तर अस्सी परसेंट लोग वहाँ पर मुंबई को बैक कर रहे हैं, और बाई चांस अगर वहाँ पर मुंबई जीत गई तो वहाँ पर बुकी का तो लॉस हो जाएगा ना। तो बुकी क्या करता है, वो इस हिसाब से ऑड्स को बैलेंस करता है कि उसको दोनों हिसाब दो मतलब अगर एक टीम को ज़्यादा यहाँ पर सपोर्ट मिल रहा है तो वो दूसरी टीम के भी ऑड्स शिफ्ट करेगा। तो वहाँ पर अगर ज़्यादा सपोर्ट यहाँ पर अगर मुंबई को पंटर लोगों ने करा तो वो वहाँ पर मार्केट शिफ्ट कर देगा मुंबई की तरफ को, थोड़ा फेवर कर देगा ऑड्स में। तो वहाँ पर ज़्यादा लोग अगर मुंबई को बैक कर रहे होते हैं तो वो जैसे जैसे मैच स्टार्ट होगा आप देखोगे यहाँ पर मुंबई के ऑड शिफ्ट हो जाएंगे एट द रेट टू से at the rate one point eight zero और वहीं पर जो चेन्नई के लोग काफ़ी ज़्यादा कम लोग उसको बैक कर रहे थे, तो मार्केट में बैलेंस बनाने के लिए ताकि और ज़्यादा लोग यहाँ पर चेन्नई को सपोर्ट करें, क्योंकि तभी तो बैलेंस बनेगा ना मार्केट में। तो ज़्यादा लोग तभी चेन्नई को बैक करेंगे जब उनको अच्छे ऑड्स देखने को मिलेंगे, कि लालच आएगा जब उन लोगों को कि कि यहाँ पर चेन्नई में अब अच्छे ऑड्स देखने को मिल रहे हैं, तो वो लोग तभी बैक करेंगे। तो वहाँ पर वो चेन्नई के ऑड्स भी थोड़ा ऊपर शिफ्ट कर देते हैं एट द रेट टू से at the rate two point three या टू पॉइंट टू तक वहाँ पर आपको शिफ्ट देखने को मिल जाएगा। तो यही जो मार्केट में फ्लक्चुएशन हो रहा है, मार्केट जो मार्केट कर रहा है, मार्केट किसी टीम को ज़्यादा सपोर्ट कर रहा है, तो उसी को हम Market Support कहते हैं। या आप और वही Market Support आपको रेट में देखने को मिलेगा, किसको ज़्यादा रेट फेवर कर रहा है। अब देखिए आप इसे कैसे पहचान सकते हैं, मैं आपको थोड़ा एग्जांपल्स देके समझाता हूँ। मान लीजिए यहाँ पर मुंबई और दिल्ली के बीच में मैच है और दिल्ली ने पहले बैटिंग करते हुए 190-200 के आसपास रन बना दिए, तो आप क्या सोचोगे उस समय क्या रेट होना चाहिए? तो आप तो यही सोचोगे ना, कम से कम यहाँ पर इतने ज़्यादा रन अगर दिल्ली वालों ने बना दिए हैं तो वो उनको जो बुक मेकर है उसको वो 20-30 पैसा फेवरेट तो रखेगा, पर ऐसा नहीं होगा जो फर्स्ट इनिंग के बाद, क्योंकि ज़्यादा Market Support अगर वहाँ पर मुंबई को कर रहा है, ज़्यादा पैसे मुंबई की टीम पर लग रहे हैं, तो जो मार्केट जिसको सपोर्ट करेगा रेट भी उसी को सपोर्ट करेगा। तो वहाँ पर रेट क्या देखने को मिलेगा आपको, 60-70 पैसा यहाँ पर दिल्ली फेवरेट देखने को मिलेगा, जबकि यहाँ पर रेट क्या होना चाहिए था, 20-30 फेवरेट होना चाहिए था, पर ऐसा ना होकर वहाँ पर 30-40 जो पैसा ऊपर आपको रेट मिल रहा है, तो वही जो डिफरेंस मिल रहा है वो आपको Rate Support की वजह से मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पर रेट क्या कर रहा है, मुंबई वालों को सपोर्ट कर रहा है। और आप ये आप लाइव मैच में कैसे पहचान सकते हो, मान लीजिए सेकंड इनिंग स्टार्ट हो गई और वहाँ पर जब स्टार्टिंग में ही 3-4 अगर बाउंड्री आएंगी ना, मतलब स्टार्टिंग ओवर में ही हर ओवर में अगर 2-3 बाउंड्री आएंगी तो आप देखोगे तो 3-4 ओवर के बाद ही यहाँ पर मुंबई को फेवरेट भी कर देगा, जबकि वो मुंबई वाले इतना लंबा टारगेट 200 के आसपास स्कोर को चेस करने जा रहे हैं, तब भी वो मुंबई को ही फे, फेवर करेगा। अब आप देखिए यहाँ पर कि आप ये कैसे पहचानेंगे कि लाइव मैच में रेट किसको फेवर कर रहा है। तो आप उसके लिए क्या करिए कि आप मैच को लाइव देखिए कि जब बाउंड्री पड़ रही है, किसी टीम वाले बाउंड्री मार रहे हैं, तो उसका रेट को कितना कम कर रहा है, और ये जब उस टीम का विकेट गिर रहा है तो उस टीम के रेट को कितना वो बढ़ा रहा है। तो पहले आप उस चीज़ को नोटिस करिए। तो जैसे यहाँ पर मैंने आपको मुंबई और दिल्ली का एग्जाम्पल बताया था, तो आप ये पहले देखिए कि फर्स्ट इनिंग में कि दिल्ली अगर दिल्ली वाले बाउंड्री मार रहे हैं तो उनके एक रेट को कितना गिरा रहा है, कितना फेवरेट कर रहा है। और वैसे ही जब सेकंड इनिंग आती है तो आप ये देखिए कि अगर मुंबई वाले बाउंड्री या बाउंड्रीज मार रहे हैं तो उनका रेट को वहाँ पर कितना बढ़ा रहा है, या जब उनका विकेट गिर रहा है तो वो उनका रेट को कितना कम कर रहा है। तो आप यहाँ पर क्लियरली नोटिस कर लोगे कि किसके रेट को यहाँ पर कितना गिरा रहा है। जैसे यहाँ पर मुंबई वाले अगर बाउंड्री मार रहे हैं तो यहाँ पर 10-12 रेट का आपको डिफरेंस देखने को मिल रहा है, पर वहीं अगर दिल्ली वाले मार रहे थे फर्स्ट इनिंग में तो उनके रेट का आपको 4-5 का ही डिफरेंस देखने को मिल रहा था। तो इससे आप क्लियरली समझ जाओ कि यहाँ पर रेट असली में किसको फेवर कर रहा है, मुंबई वालों को।
अब देखिए आप इसका फ़ायदा कैसे उठा सकते हो। अब ये तो आपको पता चल गया कि रेट किसको फेवर कर रहा है। अब मान लीजिए जैसे कोई सिचुएशन बनी इसी मैच में कि मुंबई वालों का स्टार्टिंग में ही एक विकेट गिर गया, तो वहाँ पर क्या होगा, दिल्ली वालों को वो पच्चीस तीस पैसा फेवरेट कर देंगे। तो उसके बाद धीरे धीरे क्या होगा, अगर मुंबई वालों ने अच्छा खेला तो वो रेट ज़रूरत से ज़्यादा वहाँ पर मुंबई को सपोर्ट करेगा। तो आपको ये देखने को मिलेगा कि मुंबई वाले थोड़े देर बाद वहाँ पर रेट उनका बहुत ज़्यादा ज़्यादा फास्ट ऊपर को जाएगा और थोड़ी देर बाद वो फेवरेट ही आ जाएंगे। तो आपको Loss cut कम से कम आपको मिल ही जाएगा। तो अगर आप उस टीम के साथ रहोगे जिसको रेट फेवर कर रहा है तो कम से कम सेवेंटी एटी परसेंट आपके टाइम क्या होगा, आपको Loss cut कम से कम आपको देखने को मिल ही जाएगा। तो ये इस फ़ायदा होता है आप Rate Support को अगर पकड़ पाते हो तो। अगर हम इसी मैच का अगर उल्टा एग्जांपल भी लें तो मान लीजिए यहाँ पर अगर मुंबई वाले पहले बैटिंग कर रहे हैं और उनने एक सौ नब्बे दो सौ रन बना दिए, तो आप ये देखोगे कि फर्स्ट इनिंग के बाद मुंबई वालों का जो ऑड्स है वो यहाँ पर बीस के आसपास वो फेवरेट कर देगा बुक मेकर। और यहाँ पर जब दिल्ली वाले चेस करने आएंगे ना तो वो अगर लगातार बाउंड्री भी मारेंगे ना और अच्छे खासे वो रन रेट से चलेंगे भी, तो तब भी उनका उतना रेट इंक्रीज़ नहीं करेगा इन कंपैरिजन अगर वहाँ पर मुंबई वाले होते। तो वो धीरे धीरे स्लोली स्लोली अगर वो अच्छा खेलना शुरू करेंगे तो हल्के हल्के वो इंक्रीज़ करना शुरू करेगा। पर जैसे ही एक विकेट कर गिरेगा ना तो वो ऐसे ही वो बहुत कम कर देंगे रेट। तो इसी हिसाब से चलेगा रेट, ज़्यादातर उस मैच में पूरा मुंबई को ही फेवर करेगा रेट। और ऐसे मैच में क्या होगा, आपको अगर आप ये सोच रहे हो कि, कि मैं दिल्ली वालों को प्लस कर लेता हूँ और यहाँ पर अच्छा भी खेलना है, पर वहाँ पर आपको रेट मिलेगा ही नहीं, वो मतलब दिल्ली को फेवरेट आने में हालत ख़राब हो जाएगी, इस हिसाब से वो रेट चलाएंगे वहाँ पर। और अगर जो दिल्ली वाले फेवरेट तब आएंगे जब वो लास्ट सिचुएशन चल जाएगी मैच की। तो जो इस टाइप के मैच होते हैं जब कोई टीम पहले इनिंग में बहुत ज़्यादा रन बना देती है और उसी टीम को मार्केट भी अगर फेवर कर रहा है तो मैच लास्ट लास्ट में उड़ते हैं। अगर उड़ते भी हैं तो अगर जैकपॉट बनता भी है तो इस इस हिसाब की आपकी सिचुएशन बनेगी उस मैच में कि लास्ट में दिल्ली वालों को तीन ओवर में चालीस के आसपास रन चाहिए और वहाँ पर और वो रखेंगे पंद्रह चौदह पंद्रह पैसा। तो वहीं से अगर किसी ने मारना शुरू करा तो तभी लास्ट में ही चेंज होता है, जो मैच होता है ना वो इस इस टाइप की सिचुएशन पे लास्ट में ही चेंज होगा। पूरे मैच में वो जो रेट है वो फेवर आपका मुंबई का ही करेगा। तो ऐसे मैचेस में आप फंस भी सकते हैं, अगर वहाँ पर एक और विकेट लास्ट में गया तो वहाँ पर पूरा मैच ही डेड हो जाएगा। तो आप Rate Support का कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं वो भी आप अच्छे से समझ लीजिए। यहाँ पर आप देखिए, अगर आपको बेस्ट एग्जांपल समझना है ना कि Rate Support का, तो आप देखिए इंडिया और पाकिस्तान वालों का मैच। बहुत कम होता है ये मैच, पर उस मैच में इतना ज़्यादा आपको इंडिया को सपोर्ट देखने को मिलेगा कि जो बुकमेकर है तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर इंडिया को फेवरेट करके बैठा होता है। अगर आपने इंडिया का वर्ल्ड कप में देखा होगा पिछले साल 2022 में, तो उसमें जब पाकिस्तान की पहली बैटिंग कर रहे थे तो स्टार्टिंग में उनके दो विकेट गिर गए थे। तो जब वो जो मैच ओपन हुआ था वो तीस पैंतीस के आसपास फेवरेट करा हुआ था इंडिया को, पर जैसे ही उनके दो विकेट गिरे तो वो यहाँ पर बुकमेकर ने इंडिया वालों को ग्यारह बारह पैसा फेवरेट कर दिया। तो आप देख रहे हो जब छः ओवर भी नहीं हुए हैं उतने भी इंडिया को ग्यारह बारह पैसा यहाँ पर फेवरेट कर दिया। इतना ज़्यादा मार्केट सपोर्ट हुआ था उस मैच में। और उसके बाद यहाँ पर पाकिस्तान ने अच्छा खेलना शुरू किया और उसके बाद फर्स्ट इनिंग में आसपास 160 के आसपास स्कोर दिया इंडिया वालों को। अब इंडिया की सेकंड में जब बैटिंग आई तो इंडिया वालों की भी हालत वहाँ पर ख़राब हो गई थी। आपने देखा होगा अब स्टार्टिंग में उनके तीस रन के आसपास चार विकेट गिर गए थे और छः ओवर हो गए थे। तो उस केस में भी इंडिया वालों को उनने नॉन फेवरेट नहीं करा था, फेवरेट ही करा था, अस्सी पैसे तक रेट गया था, पर वहाँ तक इस उस सिचुएशन पे इंडिया को नॉन फेवरेट होना चाहिए था। पर क्योंकि सपोर्ट इतना ज़्यादा इंडिया को मिल रहा है और सारे पंटर इंडिया में ही बैठे हैं, तो वहाँ पर Rate Support वो इस हिसाब से चला रहे थे कि इंडिया को सपोर्ट ज़्यादा मिल रहा था और सबसे ज़्यादा पैसा इंडिया पे ही लगा था, तो वहाँ पर रेट भी सपोर्ट उसी को कर रहा था। पर वहाँ पर और जब इंडिया की जब हालत ख़राब हुई तो वहाँ पर पाकिस्तान वो धीरे धीरे करके फेवरेट लाए, उतनी जल्दी नहीं लाए, धीरे धीरे करके वहाँ पर लाए। और उसके बाद जब वहाँ पर कोहली की पार्टनरशिप चली और कोहली ने स्टार्ट करा अच्छा खेलना, तो वहाँ पर से अचानक से रेट शिफ्ट होना शुरू करा। और जैसे ही वो हैरिस राव का राव का अगर आपने देखा होगा वाला मैच, तो वहीं से पूरा मैच गेम चेंज हो गया था। और वहाँ पर ऐसा रेट शिफ्ट हुआ था ना, जब कोहली मार रहा था उस ओवर में, तो चालीस चालीस वहाँ पर ऑड्स का रेट शिफ्ट हो रहा था, एक बाउंड्री में चालीस पैसा इधर से उधर चला जा रहा था। तो इतना ज़्यादा आप उस मैच में प्रॉफिट कमा सकते थे अगर आपने उस मैच में खेला होता तो बहुत ज़्यादा Rate Support कर रहा था इंडिया में। तो अगर आप इंडिया में उस मैच में बैठे भी होते तो आपका काफ़ी ज़्यादा मतलब प्रॉफिट होता और Loss cut तो कम से कम अगर इंडिया हार भी जाती है ना उस मैच में तो Loss cut आपको कम से कम मिल ही जाता। और उस उस मैच में क्या हुआ, bookie bookie का मतलब बहुत ज़्यादा लॉस हुआ उस मैच में, क्योंकि सारे पंटर लगभग इंडिया में ही बैठे थे, बहुत ज़्यादा कम पंटर यहाँ पर पाकिस्तान वालों में बैठे थे। तो उस केस में काफ़ी ज़्यादा मार्केट उस मैच में प्लस हुआ था। तो ऐसे ही यहाँ पर आप मार्केट का फ़ायदा उठा सकते हो Rate Support का यूज़ करके। एक और चीज़ आप नोट करेंगे कि कुछ ऐसे प्लेयर्स होते हैं ना जिनकी जिनसे bookie वाले ना खौफ खाए रहते हैं, मतलब उनकी फटी रहती है जैसे, और वो जो प्लेयर होते हैं ना वो रेट को आने अपने आने पे ही थोड़ा फ्लक्चुएट कर देते हैं। जैसे इसका बेस्ट एग्जांपल मैं आपको बताऊं तो रसल हो गया। <clears throat> जब भी के के आर वाले चेस पे होते हैं ना, तो वो के के आर वालों के अगर स्टार्ट में विकेट गिर भी जाते हैं तो ज़्यादा अपोजिट वाले टीम को फेवरेट नहीं करते हैं, क्योंकि उनको पता है यहाँ पर रसल या और रिंकू सिंह खेलने वाला खेलने आने वाला होता है, तो वो अति जल्दी यहाँ पर दूसरी टीम को यहाँ पर फेवरेट नहीं कर देते, क्योंकि रसल एक ऐसा प्लेयर है जिसने आज तक आईपीएल में बहुत ज़्यादा यहाँ पर जैकपॉट उड़ाया है और bookie वाले उससे मतलब खौफ खाते हैं एक हिसाब से। तो जब भी वो एक दो बाउंड्री आता है ना, मारता है, तो उसके जब भी वो मारता है ऐसे तो रेट उसके मारने पे थोड़ा फ्लक्चुएट कुछ ज़्यादा करता है, आप ही नोटिस करोगे। वैसे ही जब बुमराह जब बॉलिंग करने आता है तो जब भले ही उसने एक बॉल नहीं फेंकी होगी, भले वो लोडिंग पे होगा बॉलिंग करने पर, पर उसके आते ही अपोजिट वाले टीम के मतलब थोड़ा वो ऑड्स बढ़ा देगा। मतलब मतलब जब भी वो बुमराह बॉलर बॉलिंग करने आएगा ना तो मतलब उस टीम को थोड़ा वो फेवरेट कर देगा। तो आप समझ रहे होंगे मैं क्या कहना चाहता हूँ। जब भी कोई खतरनाक वाला बॉलर आता है जो मतलब पूरा मैच चेंज ही कर सकता है, या ऐसा कोई प्लेयर आता है जो इस जिस पर दम हो पूरा मैच चेंज ही करने की, तो वहाँ पर आपको थोड़ा रेट का शिफ्ट देखने को मिल सकता है।
और जो ये Rate Support है ना, वो वुमेंस क्रिकेट में भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। यहाँ पर मान लीजिए यहाँ पर मैच चल रहा है बांग्लादेश वुमेन और इंग्लैंड वुमेन के बीच में, और इंग्लैंड ने पहले बैटिंग करते हुए ज़्यादा रन नहीं बना पाए क्योंकि वहाँ पर स्लो पिच थी, 120-30 पे लगभग वो रन बना पाए। तो उसके बाद जब बांग्लादेश बैटिंग करने आएगी ना, तो भले ही उन्हें स्टार्टिंग 2-3 ओवर में अच्छे यहाँ पर बैटिंग कर दी, तो वो तब भी यहाँ पर ज़्यादा रेट उस टीम का नहीं उठाएंगे, ज़्यादा वो इंग्लैंड को ही फेवरेट वहाँ पर करे रहेंगे और बहुत धीरे धीरे बांग्लादेश का ऊपर को रेट बढ़ाएंगे, क्योंकि उनको पता है जब जैसे ही पावर प्ले यहाँ पर ख़त्म होगा तो यहाँ पर एकलस्टोन और सारा ग्लैन बॉलिंग करने आएंगी और वहाँ पर पूरा मैच चेंज हो सकता है। तो वो इतनी जल्दी वहाँ पर उस टीम का रेट नहीं बढ़ाएंगे, भले ही वो उस पावर प्ले में अच्छा खेल जाए, क्योंकि जो Rate Support होता है ना, फ्यूचर को देख के भी वहाँ पर आप थोड़ा समझ सकते हो, क्योंकि जैसे बुमराह स्टार्टिंग में तो बॉलिंग करता नहीं है, तो बाद में बॉलिंग करना आएगा, तो आप थोड़ा उसको भी देखते हुए चल सकते हो कि भले ही स्टार्टिंग में अच्छे रन बन गए हैं किसी चेसिंग वाले टीम के, पर यहाँ पर बुमराह के ओवर बचे हैं तो वहाँ पर वो थोड़ा गेम वहीं से चेंज हो सकता है। तो इतनी जल्दी बुक मेकर वहाँ पर नहीं उठाता है रेट, तो जिस टीम को फेवरेट करता है ना, वो उस हिसाब से थोड़ा Rate Support भी उसी टीम को करते रहता है वो। तो फ्यूचर जो Rate Support वाला बुक मेकर करता है ना, वो फ्यूचर को देखते हुए भी थोड़ा Rate Support स्टार्टिंग से ही करने लग जाता है। तो कहने का कंक्लूजन मतलब यही है कि अगर आप उस टीम के साथ रहोगे जिसको Rate Support कर रहा है, तो कम से कम 60-70 परसेंटेज तो आपका Loss cut कम से कम हो ही जाएगा, और ज़्यादातर आप लॉन्ग रन में अगर इस इसे फॉलो करोगे तो आप प्रॉफिट में रहोगे। तो आपको क्या करना है, जब भी आपको ऐसी सिचुएशन मिले जहाँ पर Rate Support किसी टीम को बहुत ज़्यादा कर रहा है, तो आप भलाई इसमें होगी कि आप उस टीम को ही ज़्यादा बैक करने की कोशिश करो। अब हाँ, कुछ कुछ ऐसे सिचुएशन हो सकते हैं जहाँ पर कुछ ज़्यादा यहाँ पर रेट फेवर कर रहा है और अपोजिट वाली टीम यहाँ पर जीत सकती है, पर ज़्यादातर आपको ये देखने को मिलेगा कि यहाँ पर जिस टीम को Rate Support करती है उस टीम को, उस टीम पे आपका कम से कम Loss cut आपको देखने को मिल जाएगा। सो होप आपके जो Rate Support है वो समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों को शेयर करिए जो इस फील्ड में है, क्योंकि जितना ज़्यादा मुझे रिस्पांस मिलेगा उतना ज़्यादा यहाँ पर मेरा मोटिवेशन बढ़ेगा कि मैं नई नई वीडियोस बनाते रहूँ। इसलिए आप सपोर्ट दिखाइएगा और आप चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और हमारे telegram channel से भी आप ज्वाइन हो जाइएगा, क्योंकि हम वहीं पर मैचेस प्रोवाइड कराते हैं और कैसे कुछ कुछ ऐसी वहाँ पर ट्रिक्स बताते हैं जो हम यहाँ पर नहीं बता पाते हैं। इसलिए आप हमारे telegram channel से भी ज्वाइन हो जाइएगा। मैंने कमेंट सेक्शन में भी उसका लिंक पिन करा हुआ है। So thank you for watching the video and have a nice day.